Hello friends, welcome to Meetus kitchen. आज मैं आपके लिए जन्माष्टमी की खास मिठाई रेसिपीज़ लाई हूँ। चार अलग तरीके की मिठाइयाँ आप घर पे कम सामानों में बहुत ही सस्ते से बना सकते हैं और ये बहुत टेस्टी बनती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ मैंने बिल्कुल स्टेप्स बताए हैं आपको, सारे मेज़रमेंट परफेक्ट तरीके से बताए हैं, तो आप ये मिठाइयाँ ज़रूर ट्राई करना। चलिए सबसे पहले हम बनाते हैं ये बहुत ही टेस्टी लड्डू। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ली है कढ़ाई। कढ़ाई के अंदर दो चम्मच देसी घी मैंने डाल दिया। अब इसके अंदर हम बादाम डालेंगे और काजू डालेंगे। दोनों ही मैंने एक चौथाई कप लिए हैं, सेम क्वांटिटी में लिए हैं। और फिर उसके बाद हमें इन्हें यहाँ भून लेना है। तो जैसे ही काजू और बादाम अच्छे से भून जाएं, हम इन्हें निकाल लेते हैं। देखिए कैसे फूल जाते हैं और हल्के से गोल्डन ब्राउन कलर के हो जाते हैं और चटक जाते हैं। आपने देखा ना, बिल्कुल ऐसे ही भुन जाने चाहिए। और बचे अब इन्हें निकाल लेंगे और जो बचा हुआ घी है इसमें हम मखाने डाल के भूनेंगे। यहाँ मैंने आधा कप मखाने लिए हैं और इन्हें हम भून लेते हैं। तो देखिए मखाने भी हमारे अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर के हो गए हैं और अब हम इन्हें निकाल लेंगे और निकाल कर इन्हें भी हमें ठंडा कर लेना है। अब यहाँ कढ़ाई में हमने फिर से देसी घी डाल दिया है और यहाँ पर अब हम डालेंगे खरबूजे के बीज। इन्हें डालकर हम अच्छे से भूनेंगे। यहाँ पर घी डाल के अगर आप बीज को भूनेंगे तो ये चटकेंगे नहीं, कढ़ाई से बाहर नहीं निकलेंगे और आपके बीज बहुत आसानी से भुन जाएंगे। तो ये एक स्पेशल ट्रिक है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसी कढ़ाई के अंदर हमने लिया है नारियल, ये गोला है सूखा वाला, और उस गोले को हमने यहाँ पर देखिए इस तरीके से पीसीस में काटा है और इसे भी हमने हल्का सा भुना है ताकि ये सभी जो मेवा होते हैं ना, इन्हें भून लेने से एक फ़ायदा होता है कि आपकी मिठाई बहुत लंबे टाइम तक चल सकती है। अब जितने भी ड्राई फ्रूट्स हमने भुने हैं ना, इन सभी को हमें ग्राइंड करना है। जी हाँ दोस्तों, इस तरीके का बहुत ही टेस्टी लड्डू बनाने का इंस्टेंट तरीका है ये। अब यहाँ पर देखिए इलायची डालेंगे हम, तो इलायची के दाने निकाल लेते हैं। चार इलायची मैंने ली हैं और इन्हें इस तरीके से खोलकर मैंने जार में डाल दिया। तो इसे आपको दरदरा पीसना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो देखिए मैंने दरदरा दरदरा इसे पीस लिया। इसी तरीके से मैं सारी मेवा को पीस कर तैयार करूँगी। तो यहाँ पर देखिए सारी मेवा मैंने पीस ली है। अब हमें क्या करना है, हमें बनानी है चाशनी। तो यहाँ कढ़ाई में मैंने डाल दी है एक कप चीनी और आधा कप इसमें पानी डाल देते हैं। तो ये मेज़रमेंट बिल्कुल सही है और ये जो कप है ये 250 ml वाला कप मैंने लिया है, मेज़रिंग कप। तो ये बात का आप ध्यान रखिएगा। अब हमें चाशनी को बनाना है हल्का चिपचिपा। तो यहाँ देखिए आप कोशिश कीजिएगा कि एक तार की चाशनी बना लें। अगर आपको चाशनी बनाने में प्रॉब्लम होती है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप बाद में भी इसे गाढ़ा करके पका सकते हैं अगर आपकी चाशनी शुरू में गाढ़ी नहीं हुई है तो। तो ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि चाशनी बनाना बहुत बड़ा काम है। बस आप ये कुछ स्टेप फॉलो कीजिए, बहुत आसानी से लड्डू बन जाते हैं। अब यहाँ मैंने डाल दिया इसमें 250 ग्राम मावा। तो इस मावे से ये लड्डू बहुत अच्छी बाइंडिंग भी देंगे, टेस्ट भी देंगे और अलग ही फ्लेवर इनका बढ़ जाएगा। तो अगर आपके पास मावा हो तो ज़रूर डालें, अगर मावा नहीं है तो आप यहाँ पर मिल्क पाउडर डाल सकते हैं या फिर आप यहाँ पर जो घर की मलाई होती है ना फ्रेश, वो भी डाल सकते हैं। तो बस अच्छे से हमने इसे यहाँ भून लिया और आप देख सकते हैं इसने कढ़ाई का तला छोड़ना शुरू कर दिया। बहुत अच्छे से हमारी कंसिस्टेंसी तैयार हुई है। बस इसे निकालेंगे, हल्का सा ठंडा होने देंगे। जैसे ही ये हल्का सा ठंडा होगा ना, देखिए गोली बनाकर देखिएगा और ये बहुत अच्छे से लड्डू की शेप ले लेगा। तो अब हम हल्का ठंडा होते ही इसे हाथों से बांध लेंगे। तो बहुत ही आसानी से बिना चिपके बहुत ही टेस्टी से लड्डू बन जाते हैं। हाथ में इस तरीके से रखकर गोल गोल कीजिए और लड्डू बिल्कुल तैयार हैं। चाहें तो बर्फ़ी की तरह जमा भी सकते हैं। तो इस तरीके से आप जन्माष्टमी के लिए ख़ास इंस्टेंट मिठाई बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट बना है ये लड्डू। तो ये देखिए, है ना, बहुत ही soft, super soft easy recipe है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बहुत हेल्दी और टेस्टी भी है। अब हम नेक्स्ट रेसिपी बनाएंगे ताज़े नारियल के साथ। जी हाँ दोस्तों, जो हमारा कच्चा नारियल होता है वही लेना है आपको और इसका जो छिलका है वो मैंने निकाल लिया, आप चाहें तो डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं, आपके ऊपर है ये। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिया है पूरा आधा लीटर बफेलो का मिल्क। ये फुल टोन्ड है, यानी इसमें से मलाई नहीं निकली हुई है, तो आपको यही वाला दूध लेना है। और यहाँ पर आपको क्या करना है, गोले को अच्छे से पीस लेना है। तो यहाँ पर बिना थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं आप या दूध डाल सकते हैं और इसे पीस लीजिए इस तरीके से। अब मैंने जो आधा लीटर दूध लिया था ना, वो दूध मैंने डाल दिया है कढ़ाई में और यहाँ पर हम थोड़ा-थोड़ा करके जो नारियल हमने पीसा है ना, इसे डालते जाएंगे। अब इसे डालकर हमें अच्छे से पकाना है। तो देखिए जैसे जैसे मैंने सारा डाल दिया और फिर मैं पकाती गई तो दूध हमारा बिल्कुल सूखने लगा है। बीच-बीच में मैं थोड़ा सा दूध और ऐड करती रहूँगी। तो मैंने इसमें आधा लीटर दूध और ऐड कर लिया है। तो टोटल मैंने एक लीटर दूध का यूज़ किया है। तो इस रेसिपी के लिए मैंने पूरा एक लीटर दूध लगा दिया है यहाँ पर। और अब हमने दूध को सुखा लिया तो हम इसमें डालेंगे शुगर। यहाँ मैंने पूरा डेढ़ कप भर के चीनी डाल दी है इसके अंदर। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो आपको जैसे पसंद है उतना चीनी डाल लीजिए। अब हमें चीनी को भी अच्छे से इसमें मिला लेना है। तो यहाँ देखिए अच्छे से मैंने मिला लिया। आप चीनी से थोड़ा मिक्स शुरू में पतला होगा, फिर उसके बाद हम इसे जैसे जैसे पकाएंगे ये गाढ़ा हो जाएगा। अब इसमें हम डालेंगे मिल्क पाउडर। तो पहले मैंने एक कप मिल्क पाउडर डाला और यहाँ पर मैंने डाला है साथ में इलायची का पाउडर। यहाँ पे चीनी के साथ मैंने इलायची को पीस कर पाउडर तैयार कर लिया था। इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब एक कप मिल्क पाउडर मैंने और डाल दिया। तो इससे क्या होगा, बहुत ही टेस्टी मिल्की लड्डू बनेंगे। और ये मैंने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनाए थे, इससे आपके दो ढाई किलो लड्डू बनकर रेडी हो जाएंगे। तो आप चाहें तो ज़रूर ट्राई कीजिए और नहीं तो स्मॉल क्वांटिटी में भी बना सकते हैं इस मिक्सचर को। तो देखिए हमारा मिक्स कैसे गाढ़ा हो रहा है। जैसे जैसे मैं इसे पकाती जा रही हूँ वैसे वैसे ये गाढ़ा हो जाएगा। तो जब ये अच्छे से बाइंडिंग पोजीशन में आ जाए, यानी बंधने की पोजीशन में आ जाए, तो आप इसे कैसे चेक करेंगे, इसे सेम इसी तरीके से थोड़ा मिक्स निकालिए प्लेट पे और हल्का ठंडा कीजिए और फिर हाथ पे गोली बनाकर देख लीजिए। जब ये पूरी तरीके से ऐसे देखिए ठंडा सा हो गया है ना, तो अब हमें हाथ से लड्डू बना लेने हैं। देखिए बिना चिपके बहुत ही बढ़िया लड्डू बनकर तैयार होते हैं इससे कोकोनट के।
तो हमारे लड्डू बिल्कुल रेडी है। इसी तरीके से हम सारे लड्डू बना लेंगे। तो इसी तरीके से आप भी घर पे इंस्टेंट लड्डू बना सकते हैं बहुत कम खर्चे में, घर की देसी चीज़ों से, यानी जो हमारे किचन में अवेलेबल आइटम है उन्हीं से आप इस तरीके की बहुत टेस्टी मिठाई जन्माष्टमी के लिए बना सकते हैं। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए जल्दी से, और अभी भी वीडियो को छोड़कर बिल्कुल मत जाइए क्योंकि अभी दो रेसिपीज़ बाकी हैं, उन्हें देखकर जाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखिए कितने अच्छे से लड्डू बने हैं, बहुत अच्छे से सेट हुए हैं। अब अगली मिठाई हमने ली है कच्चे नारियल के साथ ही। नारियल को इस तरीके से मैंने ग्रेट कर लिया और इस बार मैंने नारियल का छिलका बिल्कुल नहीं निकाला है, छिलके के साथ ही उसे बनाया है। अब कढ़ाई में मैंने देसी घी डाल दिया और इस तरीके से हम इसे भूनेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैं इसे भून रही हूँ और आपको इसे जब तक भूनना है जब तक इसका मॉइस्चर है ना घट ना जाए, यानी जो इसमें से पानी निकलता है ना वो हट जाना चाहिए और आपका जो कोकोनट है थोड़ा ड्राई ड्राई लगना चाहिए। तो इस स्टेज तक आपको इसे भूनना है। तो ये बिल्कुल इस तरीके से भुनकर तैयार हो गया है, बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। निकालने के बाद यहाँ पर मैं डालूँगी खरबूजे के बीज। तो यहाँ पे मैंने पूरा एक कप खरबूजे के बीज लिए हैं। हम बना रहे हैं नारियल खरबूजे का पाक। तो ये आपके ऊपर है, आप इसमें और भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, बट स्पेशली हम इन दो चीज़ों का पाक बना रहे हैं तो हमने ये दोनों ही बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ करना है। अब यहाँ मैंने लिया है एक कप चीनी और इसमें डाल दिया आधा कप पानी और सेम हम उसी तरीके से शुगर सिरप तैयार करेंगे। तो देखेंगे जैसे ही एक तार की चाशनी बन जाएगी, यहाँ पर हम इसका जो हमने खरबूजा और मिक्स लिया है उसे डालेंगे और यहाँ फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर डाल देंगे। तो देखिए हमारी चाशनी बिल्कुल तैयार है ना, फटाफट डालकर दोनों चीज़ों को मिला लेते हैं। और जो ये नारियल और खरबूजे के बीच का पाक है ये बहुत टेस्टी लगता है। इस तरीके से आप बनाइएगा। ये नारियल हमने सूखे वाला नहीं लिया है, ये हमने जो पानी वाला नारियल होता है वो वाला यूज़ किया है। तो इससे भी बहुत बढ़िया पाक तैयार होता है। एक बार मेरे कहने से ज़रूर ट्राई करना और आपको खुद से खुद पता चल जाएगा कि ये कितना टेस्टी लगता है खाने में। तो अब हमें चाशनी के सूखने तक इसे इसी तरीके से चलाते रहना है। देखिए यहाँ पर ये बिल्कुल रेडी हो गया है और अब हम इसे गैस से उतारेंगे और फिर क्या करेंगे, इसे हल्का ठंडा करेंगे और ऐसे ही चलाते रहेंगे। फिर उसके बाद हम इसे जमने के लिए प्लेट में रखेंगे। तो यहाँ प्लेट को आपको ग्रीस कर लेना है, जिस भी प्लेट पे आपको इस पाक को फैलाना है। तो मैंने पहले से ही देसी घी लगा के रखा है, इसे फैला देंगे। इक्वली आपको स्प्रेड कर लेना है, जितना मोटा पाक बनाना है उतना मोटा आप फैला लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं थोड़ी पतला ही पाक बनाऊँगी, बहुत मोटा नहीं बनाऊँगी। तो इस तरीके से हमने इसे तीन चार घंटे के लिए सेट होने के लिए रख दिया था। अब ये बिल्कुल तैयार है। फटाफट पीसेस में काट लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे से पीसेस तैयार हुए हैं। तो इस तरीके से एक बार और कट लगा लेते हैं ताकि पीसेस आसानी से निकल जाए। तो देखिए बहुत अच्छे से पीसेस निकल गया और कितना बढ़िया हमारा पाक बना है, बिल्कुल हार्ड नहीं हुआ है, बहुत अच्छा पाक तैयार हुआ है। तो इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपका पाक भी उतना ही टेस्टी बनेगा। तो दो चीज़ों से इतना अच्छा पाक जन्माष्टमी पे आप ज़रूर बनाइएगा और कान्हा जी को भोग लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।
तो चलिए अब बना लेते हैं अगली रेसिपी, जो कि हमारी है मावा पेड़ा। बहुत इंस्टेंट तरीका है। यहाँ पर मैंने कढ़ाई के अंदर मावा डाल दिया है। ये मैंने पूरा ढाई सौ ग्राम मावा लिया है। मावे को अच्छे से आपको भून लेना है। बहुत सिंपल तरीका आपको सिखा रही हूँ, घर पे बाज़ार जैसा हलवाइयों से भी ज़्यादा टेस्टी प्योर पेड़ा बनाने का। तो यहाँ पर देखिए मावा हमारा भुन गया। मावा भुनने के बाद हमने इसे निकाल लिया। अब इसी कढ़ाई के अंदर हमने डाला है डेसिकेटेड कोकोनट। जी हाँ, गोले का बुरादा लिया मैंने, मार्केट में इजीली मिलता है। और घर पे इसे कैसे बनाना है ये भी मैंने सिखाया है, तो मैं इसका वीडियो जो है उसका एंड स्क्रीन पे लगा दूँगी, आप देखकर बना लीजिएगा, नहीं तो मेरी Sweet recipe प्लेलिस्ट में आपको ये मिल जाएगी रेसिपी। तो ये देखिए अब मैंने गोले को भी, बुरादे को भी अच्छे से भून लिया, मावा निकाल लिया था। अब गोले का बुरादा भी मैंने भुना है ताकि ये जल्दी ख़राब ना हो, इसमें कोई स्मेल ना रहे। अब इसके बाद मैंने डाल दिया इसमें एक कप चीनी, यानी बूरा डाला है मैंने। बूरा भी घर पे बनाना सिखाया है, घर पे कैसे बनाते हैं। और डाल दिया फिर इलायची का पाउडर। अब यहाँ पे जो मावा है ये गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो बूरा इसमें बह जाएगा। मावा को आप ठंडा होने दें, उसके बाद ही इसमें सभी चीज़ मिला लें। बहुत सिंपल तरीका है। अगर आपने पहली बार कभी मिठाई नहीं बनाई है तो भी आप इस पेड़े को बहुत आसानी से बना सकते हैं और जन्माष्टमी के लिए बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मिक्स रेडी हो गया है। अब ये जो पूड़ी तलने वाली छन्नी आती है ना, उससे हम डिज़ाइन करेंगे। तो इस तरीके से गोल गोल पेड़ा बनाया और उसके ऊपर हमने ये छन्नी को दबा दिया, तो हमारा बहुत खूबसूरत सा डिज़ाइन तैयार हो गया। बिना किसी आपको पेड़े बनाने की मोहर आती हैं अलग अलग, वो कोई नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, घर की चीज़ों से आप डिज़ाइन कर सकते हैं। तो लीजिए इसी तरीके से हम फॉग से आपको डिज़ाइनिंग करना सिखा देते हैं। जो ये फॉग होता है इससे आप इस तरीके से अपने मन चाहे तरीके में डिज़ाइन बना लीजिए। तो हो गया ना इंस्टेंट पेड़ा, और वो भी डिज़ाइनर। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मथुरा स्टाइल पेड़ा बनाने के लिए तो बस अंगूठे से ऐसे प्रेस करो और बन गया। इसे शुगर से कोट कर लो, तो है ना इजी, बिल्कुल आसान और कृष्ण भगवान का सबसे पसंदीदा पेड़ा।
तो इस तरीके से हमने चार मिठाइयाँ बहुत आसान तरीके से बनाई हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं वीडियो।